करने बड़ी के लिए लगतर है नहीं न तो हमने एक बड़ा सुनाख कर दें जिससे असान पेपर भी मैंने जो जाएगा और इंसान के बच्चे वनों कि हसी कहीं और ही जा रही देखते हैं अगर हमें लगता है कि मटीरल होगी तो फिर आम इंपेर्मेंट की डीटेल में टेस्टिंग करते हैं फिर अब फिर विलेश पॉस्ट तो चेक करते हैं कि कैरिंग अमांट से उपर आए तो रुप जाते नहीं होता तो फिर हम वैल्यू निज्यूज निकालते हैं या दा रहा फिर हम डीटेल टेस्टिंग करते हैं कि इंपेर्मेंट बुक करनी है या नहीं ऐसे हैं अच्छा यह ज्यूम करें हमने एक एसिड पर पांच साल सेकंड यह एंड पर हमने इसकी इंपेर्मेंट टेस्टिंग की तो हमें पता चला कि इसका रिकवरेबल अमांट सेकंड यह एंड पर इसका रिकवरेबल अमांट हो गया जी ऐञें नहींट बँब करें कि पांक सो थेहरो सब्सक्राइबर अमांट कितना होगते हैं पांक सब्सक्राइबर और नहींट पता चला जी कि इसका रिकवरेबल अमांट हो गया जी साधैं चारसर कितने साधैं चारसर अब आपने मुझे यह बताने की इतनी इंपियर्मेंट कोटा करने का बढ़ जाना कैसे बढ़ेगा हालात अच्छे हो जाए हालात अच्छे कैसे होंगे सर पहले हमारा प्रॉडक्ट नहीं भीकेगा अब लग रहा है ठीके जी मुल्क में हालात अच्छे होगा सर यह सारे जो बेरूपी और यह गदे के पुतर बैठे में सारे यह उटके चले के कोई इंसान का बच्छा आ गया जिसने एकॉनमी अच्छी संभाल ली क्या हुआ जनाब लोगों की पर कैपिटा इंकम बढ़ने शुरू हुए ठीके जी हमारी प्रॉडक्टिविटी जीडीपी बढ़ने शुरू हुआ हमारा जो है वो इंकम बढ़ गई तो क्या है ठीके जी अभी थोड़े टाइम बात तुम इसे बहुत सरे लोग किसी फ़र्म में जाएंगे पाकिसान से बाहर जाएंगे किसी यूएस कंपनी का आडिट कर रहे हुए यूएस गैप में इंपेर्मेंट रिवर्सल अलाउड नहीं है वंस इंपेर्मेंट बुग हो गई है रिवर्स कर सकते हैं किया मैंने कभी यह क्या कि आप गेंट कर सकते हैं है नहीं ैसी हिसाब से आप रिवर्सल कर सकते है कि ज्यादा है नहीं आस debt इंकम भूप नहीं करने क्या करना है लॉस को रिवर्स करना है अब आधार दोस्तिक बूर्ट पे दिखेगा यह हमारे पास एक च्छोटा दर पूजिशन है जब भी इंपेर्मेंट की रिवर्सल का पूजिशन है का आप तो हिंट मिल गई कि जी दो रिक अभी का रहा है एक सवाद का आ रहा है तो आप ने 3 कॉलम बनाने सब तीन कॉलम बनाक चलने सर पहला हमारे पास 3-4 जो भी है पहला मारे पास कॉलम होगा डेट का यह वरकिंग हमने बना नहीं है पर्डिकुलर्स फिर कैरिंग अमाउंट और इस्टॉरिकल कैरिंग अमाउंट ठीक है बहुर से रेकना दोस्ति मुझे इक बात हुदा हमने असिट खरी रहा कितने गया है से फर्स्ट जैनुट्री सीम गारें है फर्स जैनुट्री दोजर निस पर मैंने असिड खरीड़ ठीक है इस्टॉरिकल कैरिंग अमाउंट देत ऑफ परचेस है मेरे पास 1 जैनुट्री सर मैने क्या किया एक इसट पर शेज क्या पहले जैनुट 2019 को मैं लिख रहा हूँ जनाम पर्चेज आफ पीपी कितना हूँ एक हजार historical carrying amount भी एक हजार historical carrying amount होती क्या है यानि अगर asset कभी impair हो ही ना ऐसे ही जिन्दगी गुजार दें तो हर साल का end को उसकी carrying amount क्या हो यानि without impairment carrying amount क्या हो अच्छा मेरे बच्छों गोड़ों पे लेखना कितने का खरीदा है सिट हमने पॉस्ट में भी हजार डाल दिये और historical carrying amount में भी पॉस्ट में भी हजार बढ़ा अब मैं एंट्री पास की बहुत से देखना मैं एंट्री पास करूं सर्फ फॉर्स जैन्वरी 19 केंट भी पास करूं पीपी डेबिट कितने से एक हजार से और इसमें किसी को कोई अतराज नहीं सर्फ नहीं सर्फ फिर इसके बाद सर्मारे पास 31 दिसंबर आया 31 दिसंबर 19 हम क्या करेंगे कितने लाइफ कितने हैं पांच साथ नहीं नहीं कितने का遊戲 सिपर्स बिय17 एसा कितना रह गया 800 बाट्रे क्या पास करूं 35 vic सर मेरे पास depreciation expense debit कितने से 200 रुपए से और allowance grade कितने से 200 रुपए से किसी को इसमें कोई पंचाय कोई मसला कोई problem नहीं अब बदाओं पिर हमने क्या किया प्यारे भाई एक और 31 December 2020 फिर हमने बुख किया depreciation कितने गाव लिए कितने का depreciation होगा है मेरे प्यारे बच्चों यह मैं यह भी नहीं पूल सकता कि नाश्टा नहीं किया गया 200 रुपए का कितना रह गया दी 600 फिर कितना रह गया दी 600 और एंट्री पास करते किस तारीक को 31 December 2020 को किस चीज़ की depreciation expense debit कितने से 200 से अलाउंस क्रेट कितने से 200 रुपए से प्यारे भाई यहां तक हम पहुंच चुके हैं दो साल का end आ चुका है कि ऐसे इसका मतलब एशेट को क्या कर देना चाहिए इंपेर कर देना चाहिए लिखने का पॉकस कर लो लिखने का बॉट करना चाहिए शर कितना ले कराना है यह चितने की देद लेकर आना है 5010 रुपए पे किया करूं सर मैं पांच सो दस पे लेकर आना ना害 इम्पेर्मेंट बुक करूं कितने की 90 रुपीज की अच्छा मैं कियETH रहाँ घर इम्पेर्मेंट बुक ना होती तो कैरिंग आमाउंड कितनी होती अभी कितनी है पांसो दस तो एसिट पे इंपेर्मेंट आ गया किस तारीक को 31 संबर 2020 यानि सेकंड येर के एंड बे अब बताओ इस इंपेर्मेंट को रिकॉर्ड करूं इंपेर्मेंट लॉस कितने से नवे से और सर पीपी क्रेड कितने से मेरे प्यारे बचों ये चीज दिमाग में रखना कि जब आप इंपेर्मेंट बुक करोगे उस से पहले उस दिन तक की सारी डेप्रिसेशन तुम्हें बुक कर दी हो बताओ इंपेर्मेंट किस डेट में निकल रही है 31 संबर 2020 उस से पहले देखो वहां तक कि मैंने डेप्रिसेशन बुक कर ली है तो उसका मतलब है आप किसी भी असेट को इंपेर करने जाओगे पहले डेप्रिशेट कर दो उसको उस डेट तक दैन उसको इंपेर करो समझा रहा है अब बनाए सर हमने डेप्रिसेशन बुक किये दोसों की उसके बाद हमन आफ्टर इंपेर्मेंट किस तारी को सेम 31 डिसमबर 2020 गुजर गये साथ को इस्टारिकल करेंग अमाउंट का मतलब होता है कि अगर कोई इंपेर्मेंट बुक ना होती तो एसिट की कैरिंग अमाउंट क्या होती यह साथ-साथ लेके चलिए इसका एक रीजन है अब बता मेरे सब्सक्राइब रूचछों अगर में आप से कहो कि क्या एसिट को दुबारा रेप्रिशेट करना अगला साल आ गया 31 अगया कितने साल लाइब बागी तीन साल तो बताव पांसो दस को तीन से डवाइड गरूं कितना अदरे को पांसो दस को तीन से डवाइड गर जाएंगे वन 170 पका 170 और अगर यह इंपेर ना हुआ होता तो डप्रिसेशन कितनी होती 200 की होती लेकिए इंपेर्मेंट करने की वज़ा से चुक्के एसेंट का कहरेंग अब नीचे आ चुका है हमारे डप्रिसेशन एक्सफेंस कितना रह गया 170 मैं अब डप्रिसेशन को करूं किस तारीक को 31 डिसमबर 2021 को तो मेरा डप्रिसेशन कितना है जी 170 और अब यह विए बड़ा बेसिक सा कोईस्टन आप से कि मेरा बहुत बेसिक सा पूस्तिन आप से मुझे बता हुआ आपको नहीं लगता कि इंपेर्मेंट की वजह से हैं में फाइदा भी हुआ है क्या क्या फाइदा हुआ है हमारा साला डैनुए डैसेशन कम हो गया है हमारा कितना कम हुआ किधना हो गई है सर 17落 boredom कम हो गया साथ सर इंपेर्मेंट का मतलब है जल्दी लॉस लेकिन इस साल हमें तीस रुपए का पाइदा भी होगा कैसे सार डेप्रिसेशन हमारा रिड्यूस होगा उसके आने मेरे सारे सालों में डेप्रिसेशन ने इकस्पन्स क्या हो जाए करेगा कैम हो जाए करेगा अब बताऊ मेरे बच्चों मेरे पास कितने का रहा यह एक है ठ्री और यह यह 400 बता व कितने के दिश्चेशन कम बुक किया तो एक तरफ नववे का लॉस हुआ और दूसी तरफ तीस रुबएगा फाइदा हो गया तो अगर बुछ से को पूछे करने इड लॉस्कितना है साट और यह आपको इन दोनों के डिफरेंश से भी पता चलना हुगा कि इन दोनों के डिफ्रेंस अभी बता चलता हुआ कि सर हमारा एसेंट का कैरिंग आमाउंट 400 होता अगर कोई इंपेर्मेंट को नहीं करते और डेप्रिसेशन भी नॉर्मल रखते लेकिन अब चुब एंपेर्मेंट और डेप्रिसेशन रिड्यूस ओने के विज़से मेरा कै अब बताएं सब्सक्राइब अच्छे होगा है इस साल के एंड पर अच्छे हुए हमें पता चला हमारे रिकाबरेबल महुंट कितना हो गया है साड़े चार सो अब हमने एसे ट को ऊपर लेगी जाना है हम इस वक्ता कहां खणे हैं तीन सो चालिस पे जाना का है लेकिन दर्मियान में एक लक्ष्मन रेखा है कितनी चार सो रुपएगी करें जी अगर ऐसे टिम्पेर नहीं होता तो चार सो गा होता है हमने का हम यहां से उपर जाते हैं नहीं रिकाबरेबल महुंट यहां हमें रोग दिया लिया क्यों उसने का आप से कहा गया था कि कि इंपेरमेंट का लॉ्स करने इंकम भूख नहीं आपने लॉस कितना ऑप्र चारी लेकिना कभी केरिं dollars से उपर नहीं जाएंगगी ए क्यूंत लुदी से उस्पार नहीं थे यह करेंगी यह इससे उपर आप नहीं जा सकते तो बताओ अब मैं क्या करूं कितने से पी पी दुबारा डाइबिट कितने से साट से और रिवर्सल ऑफ इंपेर्मेंट यह जाएगा हमारे प्रॉफिट और लॉस अकाउंट में एक इंकम के तौर पे कितना इंपेर्मेंट लॉस के तौर जा साथ शुक्ति जाता है या नहीं जाता मेरी जात तो यह इसके तौर पे जाएगी माइनश रुद्यूूस का बेने की लॉस सब्सक्राइब कर सकते हैं इतना कर सकते हो कि आपका एसे आपकी इससे उपर जाना नहीं यह समझ आती है सर्थ यह पहले कॉपी करें शावश फिर चारी से रे गवर करें अब टू चार सो जा सकते हैं ठीक है नहीं है अगर तीन सो नुवे तक होती तो पर हम तीन सो नुवे तक ही जाते हैं तब करेंगे जब हमारी एक साल लास्ट यह की इंपेर्मेंट नेक्स यह की इंपेर्मेंट से जादा और नहीं वहीं कौन सी बात कर रहे हैं जब हमारी इंपेर्मेंट की हो ठीक है जी पड़े हमांगे दोस्त एंट्रीज दिखागो नहीं कोड़ है हाँ रिकावरेबल अमाउंट ज़रूरी नहीं है बेटा फेर वैल्यू गी हूँ ठीक है ना दियान ना मेभी हम जब इसको बेचने जाए तो फेर वैल्यू बेखेगा ना इसको एक मिनट एंट्री दिखा दें सूरू से सूरू से देख लोगा अगर अगर इसको जादा हो तो फिर रिवर्सल नहीं करेंगे कि अगर इकार रुबल करेंगों ज़्यादा हो ज्यादा ना हो तो फिर रिवर्सल कर सकते हैं कैसे होगा फिर वर्सल मुझे बात बताओ जार एक चीज आन्प नहीं बैठ रही है कि जब आपने इंपेरिमेंट बुक किया है तो रिवर्सल तभी पॉसिबल है ना इंपेरि नीचे आ चुका है अब सबसीक्वेंट नी रिकवरेबल मौंट अगर उपर जा रहे तो यह आपने इंपर्बंट जो है वो रिवर्स करना है क्या आईए फारस के बगार काम चल जाएगा फैयर मंद में लेने की कोई जुरूरत भी अब बागे पैसा जाद है तो ले ठीक है इसके बुक्स है ना यह भी लेने की कोई जब भी ठीक है एफ़े टू में ले लेना जाए इन फैक्ट एक बंदे का सपोर्टर भूनने के लिए विताब हो उस बंदे का मुझे कुछ सपोर्टर मिल जाए तो मैं मान जाओं वाकई यार मैंने दुनिया में एक ऐसा इनसान देख लिए और वह है फजल रैमान साथ उसका मुझे एक सपोर्टर चाहिए जो वाकिए गयता हो गयार मैं इसको सब्सक्राइब मैं वह इंसान देखना चाहिए पांदेगा सब्सक्राइब कों से लोग है अचरण के अन्ट घटा Sole Conrad के सिच रुटेश और 17th सर्थ इसांग थे स्थाब में अन्टी सुव कि सव क्रवड तरू सब्सक्राइब टास इत्षिटेक्वेट इंटयूश लिए रामों दिर गविश्रिश बेर्विन घृ लिजुनस्तों लिह हुंटी भी द्रूब्स ते लिए प्रप्पोड रोगी ऊणिग दूसरे साल कि जाएंगे जन रेन लेटिस पास करें ठीक भनाएं देशन लशरण हुआ है अ ओ जी हो गया है क्या राजी रिवर्सल इंपिर्मेंट नौ रुपे गी चलो जी वेरी गुड सर आएं सर मुझे दर बताएं सवाद थोड़के मुश्किल होते जाएंगे इसके आ गया तर डेट पर्डिक्लर्स हमारे पास से तर कैरिंग अमाउंट और इस्टॉरिकल कैरिंग अमाउंट ऐसा सर मुझे सबसे पहले एक बात बना है मैंने एसेट खरीदा कब फिर्स जनवरी नैंटीन को एक्विजिशन कितने की सौ रुपे की वक्ता मेरे पास 31 डेसेंबर नैंटीन डेप्रिसियेशन पहले साल किदनी 20 रुपे कितना रहे गाए सर मेरे पास 80 और 80 फिर फिर आया सर मेरे पास इंपेर्मेंट इंपेर्मेंट मेरे पास आई है सर क्योंके मेरे पास रिकावरेबल अमाउंट कितना रह गया है 68 तो सर 68 तक पहुंचने के लिए हमें 12 रुपे का इंपेर्मेंट लॉस्ट करना पड़े पका किसी को कोई अतराज होगे जी सर यहां तो कोई इंपेर्मेंट नहीं आता है स्टॉरिकल केरिंग अमाउंट हम साथ लेके चल रहे होते हैं ताक हमें यह पता चले कि इस अमाउंट से आगे नहीं जाना ठीक है अब बताएं जी फिर उसके बाद 31st December 20 हमने क्या किया होगा कितने गार कितनी लाइफ बाकिए चार साल डिवैट बाद चार गुरू 68 सत्रा सत्रा इधर सर्वाई 20 कितना रहे है सरी 51 इधर 60 अब किसी भी सूरत में आप 60 से आगे नहीं जा सकते हैं ठीक है ठीक है अगर इंपेर्मेंट का रिवर्सल 8 होता दो 8 बुक करते 7 होता दो 7 बुक करते 9 होता दो 9 बुक करते 10 होता दो सर हम नौ तक जा सकते हैं नौ से आगे नहीं जा सकते हम साथ रुपए से आगे नहीं जा सकते हैं सर क्या दिया हुआ है हमारा रिकावरेबल अमांट 74 चला गया सब हम 74 तक नहीं जा सकते maximum point जा तक हम जा सकते हैं is the historical carrying amount which is 60 रुपए तो नौ रुपए उपर जा सकते हैं कितना होगा जी अच्छा अब logically जारा सुनो भी नो क्यों बुक किया impairment बुक कितने की थी बारा रुपए की depreciation reduce होने का फाइदा कितना हुआ तीन रुपए तो मैं क्यारा हूँ जी बारा रुपए का impairment बुक किया लेकिन उसकी वज़ा से तीन रुपए का depreciation कम बुक हुआ तो फाइदा हो गया तो net loss कितने का रहा गया नौ रुपए का पका हूँ इसकी जनल एंट्रीस पास करूं या यह कड़ लोग ऐसे पका हूँ आराम आराम से एक एक स्टेप पर लेके चलता हूं सही आराम आराम से नन्ने मुन्ने बच्चों की दरा बताव बिटा हमने एसेट खरीदा जिसमें किसी को problem है नहीं है एसेट खरीदा किस तारीक को पहली जनवरी दोज़ार में इसको पका साथ हो सब यहां पिर फिर उसने 2019 की इंपिर्मेंट का रिव्यू कब हो रहा है पहले साल के एंट पी तो पहले काम करो पहले साल के एंट पर आ जाओ कैसे आओगे 31 दिसमबर 19 तक का depreciation गुक कर लो किता है पांस साल की लाइफ है तो बीस कम कर लिया पका यहां पे भी इसका depreciation पका जी कितना रहेगा जी 80 रुपए कितना रहेगा जी 80 रुपए यह है मेरे पास carrying amount before impairment और यह date क्या है हमारे पास 31 दिसमबर 2019 पका जी यहां तक साथ हो उसने का जी पहले साल के end पे ही depreciation गुक करने के बाद जब हमारी value असी रह गए थी पता चला कि हमारी recoverable amount 68 रुपीज है तो हमें क्या बुक करना पड़ गया इंपेर्मेंट इंपेर्मेंट कब बुक करते हैं जब recoverable amount carrying amount से नीचे आ जाए कम हो जाए तो हमें लगा कि हमें अपने को क्या करना चाहिए इंपेर करना चाहिए कि अब बताओ अगर ना होता तो value इतनी होती होती असी होती इंपेर्मेंट के बाद वाली किन दी है अब भी बता हम पहले साल के धींड पर करने के बाद पीधियार सुमडर 2019 हम आगे नहीं गए अभी तक हम भी इस पहले साल के देप्रिसेशन के नाम फे वैल्यू नूस की और फिर 12 रूपए इंपेर्मेंट के नाम पे वैल् अब भी मैं कहां खड़ा हूं 31 डिसेंबर 19 यहां तक साथ हूं यहां तक साथ हूं पक्का अच्छा जी अब किते सा लाइव वागी है चार सा हुआ तो अभी एकी साल है लाइव कितनी वागी है अब अगले सालों का जो डेप्ली सेशन आप बुक करते हो रिमेनिंग कैरिंग को रिमेंडिक रॉप कर से अब अगले सींग भी कितना डेप्रिशेशन बुक करूं सर्मिंटियशन डवाट चार गर्ग करना सत्रा ना इस अप्रिशेशन इस लेस तें देप्रिशेशन विए उस्ट दुस्ट दुक जोंकि 20 रुपे घी अब हमार पास अप्शें सतरा ये बैली व सी रुपए होती और हमारे डेप्शन आज भी कितना होتा बीस होता इंपेरिमेंट की वज़ा से चुक़्ैसिट की कैरिंक अमौंट क एक्स से वजह से हमारा डेप्रिसेशन का हो ने कित्दा कम हो फाइदा हो गया नौ रुपए का लॉस बुक तो क्या हम हो पका अब बदा हमारे पास दूसरे साल गेंड पे बिफोर रिवर्सल ऑव इंपियर्मेंट कैरियंग अमॉण्ट कितनी है contains 51 इसको मैu कहले हुं Carrion अमॉ पिफोर रिवर्सल ऑफ यहां कितनी है Saturday अब बदा हुआ कैने जी हमारे पास 31 December 2020 पे एसेट की रिकवरेबल अमोंक 74 हो गई अब यह हमारे पास 31 December 20 है हम अब बदाओ मेरे प्यारे बच्चों अगर मैं आपसे पूछू कि मुझे इंपेर्मेंट रिवर्स करना है 74 पर जाना है किया 74 पर जा सकता हूं नहीं सर क्यों कि आप 51 से मैक्सिमूं साट पर आ सकते हैं 74 पर नहीं जा सकते तो कितना रिवर्सल बुक करूं कितनी होगी इस से उपर नहीं जा सकते बता हमने पहले साल इंपेर्मेंट बुक किया था और दूसरे साल क्या कर दिया उसको रिवर्स कर दिया किसी को कोई इशू को प्रॉब्लम मसला पका ख़ता हम आगे बढ़ें यह कॉपी करना है पड़ें आगे जो डेप्रिसेशन ब इस सवाल को मैं रीट कर रहा हूं है हां निकिन फुड़ा सवाल को और पिछी नहीं लुमिने लिमिटेट इंपोर्ट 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 इन एसेट कॉस्टिंग तीन लाग साथ जार रुपे इस यह फानिल के पुश्च्टन का एक पार्ट ठीक है तीन लाग साथ जार रुपे का एसेट अपने लेकर रहा है फिर्स जनविल टूथान सिक्स्टीन को फिर यूस्फिल लाइब इसेट वासेट वासेट टूबी एट एट येर्स ठीक है जी इसेट वर सब्जेक्ट इम्पेर्मेंट रिव्यू एट टी एंड अफ टूथाद अब डिसंपर 2017 दूसरा साल महीने भी देखने है अधी दो साल तक आपने डेपेशेट करना है दो साल पादा आपने क्या करना है इंपेर्मेंट टेस्टिंग कर दी इंपेर्मेंट वस रेकगनाइज़ अकॉर्डिंग ली तो दिये और फिर विल्लेस कॉस्क्व सेल दोनों इसे क्या निकाल लोगे आपको रिकावर्बल अमूट निकाल के इंपेर्मेंट कर लोगे फिर फिर फानेंशल प्रॉस्पेक्स अधा कमनी एंड एक्स्पेक्टेट कैश लोग्स रॉम दी एसेट इंक्रीज़ इन टू तूथाज़न नैंटी ठीके जी दिए दिए कमनी र तो तीन तो नहीं सोच रहा ना चर्शी ओक्स दिसंबर सत्रा से डिसंबर इठारा रगए एक साल अपर डिसंबर उन्नेस तक दूसरा साल यह गड़ों के मैनेज़ कितने साल का काम करना है सुझ पहले साल एसेट करीदोगे जिए जीरो बी दो साल बाद इंपेर्मेंट करो पिर उसके दो साल बाद इंपेर्मेंट रिवर्स करों चाहसाल का जाना है जलन एंटरीस पास करनी है यह तुमारा होमवर्क है अगली क्लास में मैं आके यह समझाओं आ ठीक है जी और उसके बाद हम आगे बढ़े लो ठीक है अगली क्लास में नया स्टेंडर्ड भी शुर स्टेंट्र है और दैसे के नाम से आट में और तैसर कोही ने थी तुछ आखर कोईने के बाद इन्होंने का जी हम इसका नाम चेंज कर देते हैं यह अकांटिंग नहीच इसमें रिपोर्टिंग की भी रिक्वार्मेंट्स है तो उन्होंने आयो फारेस कर दिया अब पुराने जो आयेस हैं उनको तब्दील नहीं कर सकते हैं क्योंकि हर बंदा आदी हो चुका आये 16 आये 16 अब हम उसको चेंज करेंगे तो मसला हुआ है तो वह वैसी रहने दिये और अब जो नए स्टेंडर आ रहे हैं वाई फारेस के नाम से आदे और कितने आ चुके है सत्रह आ चुके है ठीक है